हमारे साथ हमारे सहयोगी रोहित सिंह इस वक्त जुड़ रहे हैं और उनके साथ एक मेहमान है। जल्दी से बातचीत कीजिए। रोहित?
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक बार फिर पलट सकते हैं और एनडीए में आ सकते हैं। जबरदस्त कयासबाजी इस वक्त चल रही है और ऐसा माना जा रहा है कि अगले 48 घंटे में बिहार में सरकार बदल सकती है। ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू, जो कि bjp के विधायक हैं और नीतीश कुमार के भी एक वक्त बड़े करीबी आप रहे थे ज्ञानू जी, बड़े अच्छे से आप पहचानते हैं नीतीश कुमार के फितरत को या वो क्या करने वाले हैं। क्या लगता है कितनी जल्दी अब वो वापस bjp से हाथ मिलाएंगे, एनडीए में आएंगे?
देखिए, बहुत जल्दी एनी टाइम हमको लगता है कि कल से परसों तक हो जाना चाहिए। और इसकी शुरुआत कोई कल की शुरुआत नहीं है, शुरुआत तो हो गया था कुछ दिन पहले, हमको लगता है लगभग एक आध महीना पहले, जिस समय jdu को तोड़ने की बात जी, कुछ इसमें jdu के नेता भी इन्वॉल्व थे और rjd के लोग भी थे, तो वो लोग उस समय ही नीतीश जी सचेत हो गए थे कि लगता है कि लोग कुछ गड़बड़ करेगा। उसी समय से थोड़ी दूरियां बढ़नी शुरू हो गई थी, भाजपा से थोड़ी नज़दीकियां भी शुरू हो गई थी। और हमको जहाँ तक आइडिया है पहले से भी कि नरेंद्र मोदी जी व्यक्तिगत रूप से नीतीश जी को पसंद करते हैं वो, आ, आ, और दोनों में समानता भी है, बहुत ज़्यादा स्वभाव में भी, नेचर में भी समानता है। मोदी जी भी परिवार परिवारवाद के खिलाफ रहते हैं, ये भी बोलते हैं। देखिए परसों ही परिवारवाद के खिलाफ बोले, अगले दिन तो उसी दिन मोदी जी भी जम के बोले परिवारवाद के खिलाफ। फिर ये काम करने वाले भी दोनों व्यक्ति हैं, देश के लिए वो काम करते हैं, बिहार के लिए काम करते हैं, और इन दोनों व्यक्ति ईमानदार व्यक्ति हैं, तो दोनों का वेवलेंथ मिलता जुलता है। इसलिए हमको ये लगता है कुछ लोग पार्टी में ऐसे लोग भी थे कि नहीं आए पार्टी में, ऐसे लोग भी थे, लेकिन हाई हाई कमांड का डिसीजन जो होता है bjp में कोई चैलेंज नहीं है, कहीं कुछ ये नहीं है जो सबको मानना है। तो उसी में अब तो सब लोग पॉजिटिव हो गए हैं। कल तक जो जितने लोग कुछ बोल रहे थे सब लोग पॉजिटिव।
कुछ लोगों ने विरोध किया था बिहार bjp,
हाँ हाँ, लेकिन उनको पता नहीं था। ऐसे भी है कोई डिसीजन का कुछ पता थोड़ी चलता है किसी का। हम लोग तो पता है इसलिए कि थोड़ा सा bjp में भी अपना ऊपर में थोड़ा सा संबंध रखते हैं, और यहाँ नीतीश जी से भी बहुत बढ़िया संबंध है। आज के डेट में भी हम पुराना घरेलू पारिवारिक संबंध रहा है नीतीश जी से, कोई ये का संबंध रहा नहीं है।
पुराना संबंध है आपका।
थोड़ा दिन अलग हो गए थे हम दूसरे कारणों से, आरसीपी सिंह और ललन सिंह के चलते गुस्से में अलग हो गए थे। नीतीश जी तो बहुत कोशिश किए थे कि समझाने का, रखने का, और पॉलिटिक्स में हम लोग को नीतीश जी लाए थे, इसलिए नीतीश जी का तो टोटल हमसे कहे, बत, नहीं भी बतलाएंगे, अगर बातचीत होगी तब समझ जाएंगे कि आगे क्या होगा।
एक से दो दिन में आपको लगता है कल या परसों में हो जाएगा?
हाँ, हमको लगता है कल से परसों तक में हो जाएगा।
और bjp में nitish kumar का स्वागत किया जाएगा, आप वेलकम करेंगे उनको?
निश्चित रूप से नीतीश जी का पूरी स्वागत है और हम लोग यहाँ आराम से 40 का 40 सीट जीतेंगे बिहार में।
nitish kumar को मुख्यमंत्री के पद पे भी आपको लगता है वापस, मतलब अभी bjp उनको एक्सेप्ट कर सकती है?
हमको लगता है कि करीब करीब हो ही गया है, हाँ हाँ, मान लिया जाएगा, हो ही गया है मुख्यमंत्री के तय है, लगभग तय ही है मुख्यमंत्री।
उनको मान लिया जाएगा मुख्यमंत्री, लगभग तय है। डिप्टी सीएम कुछ bjp,
डिप्टी सीएम हमको लगता है सुशील मोदी जी का संभावना बहुत अधिक है डिप्टी सीएम होने की।
आपको यही जानकारी है।
हाँ, जाने संभावना बहुत अधिक है। दोनों में अच्छा तालमेल भी रहा है, पहले भी दोनों मिलकर काम किए, अच्छा रहा है। उसमें भाजपा में एक डिसिप्लिन थी, बीच में तो भाजपा में थोड़ा ये खत्म हो गया था, लीडरशिप खत्म हो गया था भाजपा में बीच में बिहार में, और वहाँ और दिल्ली में भी लोग से भी कुछ स्रोत से पता चला है कि सुशील मोदी अपना यहाँ डिप्टी सीएम होंगे, या हो सकता है कि महिला अति पिछड़ा और महिला के नाम पर रेणु देवी भी डिप्टी सीएम हो सकती है।
शपथ ग्रहण कब तक हो सकता है?
हो सकता है अट्ठाईस को भी हो सकता, अट्ठाईस को हो सकता है, अट, मेरे ख्याल से अट्ठाईस को हो सकता है।
आपको जानकारी क्या है? अट्ठाईस को हो सकता है।
और शपथ ग्रहण क्या एक दिन में इस्तीफा और विधायक दल की मीटिंग, नेता तय, और
सत्रह में तो रातों रात हो गया था सारा खेल।
वही ना कह रहे हैं कि इस सब में दो तीन घंटा का तो समय चाहिए, दो तीन घंटा का समय चाहिए।
अच्छा, ये, ये बताइए आपको, आपको लगता है कि अनुजी अगर nitish kumar अगर bjp के साथ नहीं आते तो लोकसभा में bjp उसका नुकसान हो सकता था या हो सकता है?
देखिए देखिए थोड़ा बहुत तो था ही, लड़ाई तो था ही, ऐसे दोनों मिल के लड़ते तो लड़ाई तो होती ही। अब नीतीश जी के आने से निश्चित हो गया कि निश्चित हो गया कि हम लोग चालीस सीट जीतेंगे यहाँ, इसमें कहीं और उसका असर देश में भी पड़ेगा और देश में भी हो सकता है।
एक
अब मोदी जी जो सोच का ये है कि चार सौ से ऊपर सीट, चार सौ से ऊपर सीट आ सकता है देश में, चूंकि अब इंडिया गठबंधन भी तो तितिर बितिर, उसके बाद तो जो भी थे नीतीश जी उसके ये थे, शुरुआत, शुरुआत करने वाले थे, वो उसके ओरिजिन करता वही थे, लेकिन वो भी अब और तो बिखर जाएगी इंडिया गठबंधन, तो ऐसे भी कोई लड़ाई नहीं रहेगी।
आ सकता है। nitish kumar की पार्टी को कौन तोड़ने की कोशिश कर रहा था?
अब तो जिनको जो लाभ में रहेंगे, जिनको लाभ होगा वही ना तोड़ने की कोशिश करेंगे, जिनको उससे लाभ होगा। bjp तो कर नहीं रही थी, तो जो जिनको लाभ होगा, जिनको कोई चीफ मिनिस्टर बनने की लालसा होगी, किन्हीं को डिप्टी सीएम बनने की लालसा होगी, वही लोग कर सकते हैं।
bjp एक बार फिर से गिले शिकवे दूर कर लेगी nitish kumar के साथ, क्योंकि अभी डेढ़ साल पहले ही तो फिर छोड़ के गए थे, फिर आप लोग भी उनको मतलब बहुत भला बुरा bjp कह रही थी या nitish kumar भी कह रहे थे कि नहीं आप आएंगे bjp में, तो अब गिले शिकवे दूर हो जाएंगे?
अब गिला शिकवा दूर किए बिना तो हो नहीं सकता है, एकजुट हो नहीं सकते हैं। गिला शिकवा दूर क्या दूर हो गया, हो गया गिला शिकवा दूर, तब ये आ, आएंगे।
हो गया। bjp ने मतलब माफ किया nitish kumar के साथ जो उन्होंने किया था।
देखिए, गल, थोड़ी बहुत गलती उलती होती है अपना, दोनों हम एक साइड से नहीं, दोनों साइड से थोड़ी बहुत गलती होती है। नीतीश जी नहीं जाते, लेकिन कुछ लोग कुछ बिहार और मोदी जी भी नहीं चाहते थे। अमित शाह जी तो हम लोग के मीटिंग में खुल के बोले थे कि नीतीश जी के खिलाफ नहीं बोलना है, कुछ बोलना है, लेकिन इस बीच।